दोस्तों शुरू करते हैं एक्सरसाइज 7.5 से question number one. ABC is a triangle. ABC एक ट्रायंगल है। Locate a point in the interior of a triangle ABC which is equidistant from all the vertices of triangle ABC. इस ट्रायंगल ABC के इंटीरियर में यानी कि अंदर एक ऐसा पॉइंट लोकेट कीजिए जो सारी की सारी वर्टिसेस से इक्वल डिस्टेंस पे हो, यानी ए से भी इतना ही दूर हो, बी से भी और सी से भी। तो ऐसा जो पॉइंट होता है ना किसी ट्रायंगल के अंदर जो तीनों वर्टिसेस से इक्वल डिस्टेंस पे होता है, उसे बोलते हैं हम सरकम सेंटर। सरकम सेंटर एक ऐसा पॉइंट होता है which is equal to all vertices. और सरकम सेंटर निकालने के लिए हमको करना पड़ता है कुछ कंस्ट्रक्शन। कंस्ट्रक्शन में क्या है कि कोई भी दो साइड्स या तीनों भी ले सकते हैं आप, आप साइड्स का बाइसेक्ट करते हैं। अब देखिए बीसी को मैं बाइसेक्ट करता हूं, बाइसेक्ट का मतलब होता है दो बराबर टुकड़ों में बांटना। अब किसी लाइन सेगमेंट को बाइसेक्ट करना आपको आता होगा, आधे से ज़्यादा कंपास लेते हैं और इस तरह से मार्क करते हैं, फिर बी पे रख के ऐसे पॉइंट निकालेंगे, फिर ये जो आएगा इसे ज्वाइन कर देंगे। ये मैंने बीसी का बाइसेक्टर लिया। अब मैं एसी का बाइसेक्ट करता हूं, तो एसी को मैं आधे से ज़्यादा ले लेता हूं एसी के ऊपर अपने कंपास को, और जब मैंने आधे से ज़्यादा इसे ऐसे किया तो ये इधर आर्क आई और एक आर्क मेरी इधर आई। फिर ए पॉइंट के ऊपर रख के इसी तरह से आर्क को कंप्लीट करूंगा। अच्छा, यहाँ पे ये छोटा पड़ गया तो मैं इसको जो सी से लिया था इसको थोड़ा और कर लेता हूँ। ये टच होने चाहिए, जब आपके दो पॉइंट मिल जाते हैं तब आपकी लाइन बनती है। तो अब ये मेरे दो पॉइंट्स आए हैं, ये और ये वाला। ये पॉइंट यहाँ से लाइन खींच दूंगा मैं, कंप्लीट करूंगा। ये मैंने कंप्लीट कर दिया। अब इसका जो पॉइंट है, ये पॉइंट आया आपके, देखिए दोनों जो ये आपने बाइसेक्टर्स करे हैं ये यहाँ पे टच हुए हैं आपके। इस पॉइंट को मैं मान लेता हूँ ओ। तो ये जो ओ पॉइंट है ये इस सर्कल का, सॉरी इस ट्रायंगल का सरकम सेंटर है, और ये ओ पॉइंट आपके ए से, आपके बी से और सी से, तीनों से इक्वल डिस्टेंस पे होगा। चलिए चेक करते हैं कि क्या ऐसा है। तो सी से ओ जब मैंने खोला तो मेरा इतना कंपास आया। यहाँ से चेक कर दें, देखिए बिल्कुल उतना ही आ रहा है।
और यहाँ से किया तो भी यही आ रहा है, तो बिल्कुल सही आ रहा है ये। तो सरकम सेंटर निकालने के लिए आपको अपनी ये जो तीसरी वाली है ना, इसकी आपको ज़रूरत नहीं है, तीसरा भी आप करेंगे ना तो वो यहीं पे आएगा। तो बेसिकली दो ही साइड को आपको बाइसेक्ट करना है, आपका पॉइंट आ जाएगा। ये जो पॉइंट होगा ये ए बी सी तीनों से इक्वल डिस्टेंस पे ही होगा। ये फर्स्ट क्वेश्चन था। चलिए अब करते हैं सेकंड क्वेश्चन। इसमें आप लिखना चाहें तो रिजल्ट ज़रूर लिख दें। देखिए इस तरह से लिखें नाउ आंसर में O is the point inside the triangle, inside the triangle ABC, which is equidistant from vertices है ना, नाम से लिख सकते हैं आप, from all vertices, from all vertices। चलिए क्वेश्चन टू करते हैं अब। क्वेश्चन टू में है in a triangle locate a point in its interior which is equidistance from all the sides of triangle. अब इसके अंदर साइड से इक्विडिस्टेंस निकालना है, ऐसा पॉइंट निकालना है जो ट्रायंगल के अंदर हो और सारी की सारी साइड से इक्वल डिस्टेंस पे हो। अब डिस्टेंस आपको पता है कि डिस्टेंस जो है ना हमेशा परपेंडिकुलर डिस्टेंस होता है। किसी भी चीज़ का जो डिस्टेंस होता है ना वो 90 डिग्री की लेंथ पे निकलता है। तो साइड से अगर आपको डिस्टेंस निकालना है इक्वल, तो फिर इसे बोलते हैं इन सेंटर। जो पॉइंट आपका साइड से इक्वल डिस्टेंस पे होता है उसे इन सेंटर बोलते हैं। और इन सेंटर निकालने के लिए आपको एंगल्स को बाइसेक्ट करना होता है। Angles are bisected. Angles bisect किए जाते हैं तो आपका पॉइंट टच हो जाता है कहीं पे। फॉर एग्जांपल यहाँ रफ में देखिए, इस एंगल को मैं बाइसेक्ट करता हूँ तो ये ऐसे गई लाइन, इसको बाइसेक्ट करता हूँ तो ये ऐसे गई। तो ये जो पॉइंट आया इसे बोलते हैं इन सेंटर। और ये आपका यहाँ से भी, इस साइड से भी, इस साइड से भी और इस साइड से भी इक्वल डिस्टेंस पे होता है। तो तीनों को निकालने की आपको ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ दो ही निकाल दीजिए, आपका पॉइंट आ जाएगा। तो चलिए अब दो बाइसेक्टर्स बनाते हैं एंगलों के। मैं बी और सी को बाइसेक्ट करता हूँ। तो बाइसेक्ट करने के लिए पहले आप एक एंगल की आर्क बनाएंगे और फिर इस एंगल को अपने प्रकार के ऊपर ले लेंगे कि ये कितना है, इस आर्क की लेंथ को ले लेंगे, इसके पॉइंट से पॉइंट तक का लेंथ ये ले लिया मैंने। अब एक बार यहाँ पे ऐसे मारेंगे और एक बार यहाँ पे रख के ऐसे मारेंगे और फिर इन्हें ज्वाइन कर देंगे।
इस पॉइंट को इस पॉइंट से ज्वाइन कर देंगे। ये कर दिया मैंने। एक बाइसेक्टर और बना लेता हूं मैं। इसमें तीन होते हैं, आपको दो से ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है क्योंकि दो पे आपका इंटरसेक्शन पॉइंट आ जाता है। अब मैं बी को बाइसेक्ट करूंगा, तो पहले बी का मैं कोई एंगल बना लेता हूं। ये मैंने इतना एंगल बनाया बी के ऊपर। अब इस आर्क के एंड पॉइंट्स को रख के इस लेंथ को मैं अपने कंपास पे ले लेता हूँ, इस तरह से ये ले लिया। अब एक बार इस पॉइंट के ऊपर रख के ये आर्क, ये हिलना नहीं चाहिए आपका बिल्कुल भी, इस बात का ध्यान रखें। ये मेरे से हिल गया तो इसे मिटा देते हैं। तो इतनी लेंथ है ये आर्क की, एंड पॉइंट्स की। तो एक बार इस पॉइंट के ऊपर रख के आप आर्क मारें, एक बार इस पॉइंट के ऊपर रख के मारें, तो ये आपका यहाँ पे टच हो रहा है। ये आ गया मेरा पॉइंट ये वाला। अब इसको ज्वाइन कर देते हैं, यहाँ से इसे ज्वाइन कर दिया, ये ज्वाइन कर दिया। तो ये जो दोनों बाइसेक्टर्स हैं ये आपके इस पॉइंट के ऊपर आ गए। इस पॉइंट का नाम मैं ओ रख देता हूँ। अब ओ से ए बी ए सी का डिस्टेंस, यानी ये चीज़, डिस्टेंस हमेशा 90 डिग्री पे होता है ना, तो ये चीज़ और यहाँ से ये चीज़, और इसका भी जब डिस्टेंस लेंगे आप बिल्कुल 90 डिग्री के ऊपर, वो भी इतना ही आएगा, इक्वल आएगा बिल्कुल। चेक करके देख लें, कंपास से चेक कर लेते हैं। ये देखिए ये इतना आ रहा है, ए से इसका डिस्टेंस इतना, ए सी से ए बी से भी इतना आ रहा है, और यहाँ भी ये 90 डिग्री पे इतना आ रहा है। तो ये चीज़ ऐसे निकलती है। अब आप फाइनल आंसर इसे ऐसे लिख सकते हैं, क्योंकि आपका ओ पॉइंट है ना, तो आंसर में ऐसे लिखना, O is the point in the interior of a triangle which is equidistant from all sides. सारी साइड से इसकी जो डिस्टेंस है वो बराबर है। ये क्वेश्चन टू था। अब क्वेश्चन थर्ड करते हैं। देखिए क्वेश्चन थर्ड जो है ना बिल्कुल आपका क्वेश्चन वन के जैसा है। पहले क्वेश्चन की लैंग्वेज पढ़ते हैं, ये एक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम है।
क्वेश्चन में है इन अ ह्यूज पार्क, एक बहुत बड़ा पार्क है, people are concentrated at three points, और उस पार्क के अंदर लोग जहाँ तहाँ खड़े हैं, कुछ ऐसी जगह हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग खड़े हैं। Where there are different slides and swings for children, ये ए पॉइंट है जहाँ पे बहुत सारी स्लाइड्स हैं और झूले हैं बच्चों के लिए खेलने के लिए। B point, near which a man made like lake is situated. B point के ऊपर एक मैन मेड लेक सिचुएटेड है, लेक झील होता है छोटा सा पानी का। C, which is near to a large parking and exit. C जो पॉइंट है ये एक लार्ज पार्किंग और एक एग्जिट की जगह पे है, यानी यहाँ पे गाड़ियों के खड़े होने के लिए बहुत सारी जगह है और यहाँ से आप बाहर भी जा सकते हैं। तो ये तीन पॉइंट है पार्क के अंदर। क्वेश्चन है where should an ice cream parlour be set up so that maximum number of persons can approach it. तो यहाँ पे एक आइसक्रीम पार्लर लगाना है और इस तरह से लगाना है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग वहाँ पे आ सकें। अब देखिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग तभी आएँगे ना तब वो आइसक्रीम पार्लर उनके नज़दीक होगा। तो ये ए बी सी तीन पॉइंट है, तो ए बी सी के अंदर एक ऐसा पॉइंट हमें फाइंड करना है जो ए से और बी से और सी से तीनों से इक्वल डिस्टेंस पे हो जाए, तो फिर तीनों जगह से लोगों के आने के चांस अच्छे खासे हो जाएँगे, तो पार्लर पे अच्छे से लोग आ सकते हैं। हिंट में भी लिखा हुआ है the parlour should be equidistance from A B C. वो जो पार्लर है ए बी सी से इक्वल डिस्टेंस पे होना चाहिए। तो अब देखिए फर्स्ट क्वेश्चन को देखिए, इसको दोबारा करवाने की ज़रूरत नहीं है, मैं इसी में समझा दूँगा आपको। ये आपका ए पॉइंट है, ए पॉइंट के ऊपर क्या था आपका, स्लाइड्स, स्लाइड्स थी और स्विंग्स थी। बी पॉइंट है, यहाँ पे आपका एक लेक है, और सी पॉइंट है, सी आपका एग्जिट की जगह है और यहाँ पे पार्किंग है। तो एक ऐसा पॉइंट देखते हैं जहाँ से इन तीनों जगह से डिस्टेंस बराबर हो, तो ये वर्टिस बन गया। जब आप इन तीन पॉइंट्स को ऐसे जोड़ देंगे तो जोड़ने पर ये एक ट्रायंगल फिगर बन गई, और ट्रायंगल के अंदर वर्टिसेस से इक्वल डिस्टेंस का पॉइंट निकालने के लिए आप निकालते हैं सरकम सेंटर, और सरकम सेंटर निकालने के लिए आपको अपनी जो साइड्स होती हैं उनका बाइसेक्ट करना होता है। जहाँ पे बाइसेक्ट टकरा जाता है वही वो पॉइंट होता है जो तीनों वर्टिसेस से इक्वल डिस्टेंस पे होता है। तो इस क्वेश्चन को करने की दोबारा ज़रूरत नहीं है, मैंने आपको ये फर्स्ट में ही समझा दिया। यहाँ पे आप आंसर लिख सकते हैं अपना आंसर थ्री।
बुक की लैंग्वेज में लिख सकते हैं। ओ पॉइंट आया ना, तो ये लिख दीजिए at point O, at point O ice cream parlour should be set up. यानी इस ओ पॉइंट के ऊपर आपकी आइसक्रीम की जो पार्लर है अगर उसे लगाएँगे तो यहाँ से जो बी वाले लोग हैं वो भी इक्वल डिस्टेंस पे हैं, ए वाले हैं वो भी इक्वल डिस्टेंस पे हैं और सी वाले हैं वो भी इक्वल डिस्टेंस पे हैं, तो तीनों जगह से लोग आ जाएँगे। तो ये आपके तीन क्वेश्चन थे। I hope आपको ये तीनों अच्छे से समझ में आए होंगे। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, क्लासमेट्स में फ्रेंड्स में शेयर करना और नाइन्थ क्लास का कंप्लीट मैथ्स पढ़ने के लिए आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब करना। Thank you.